हेलो एब्रेवन जैसे कि आप सभी जानते हो कि कद्दू का जो बीज है वो काफी ज़्यादा फाइदे बंद होता है हमारी स्किन के लिए, हमारे हेर्स के लिए और हमारे हेल्थ के लिए वैसे पहले मैंने इस पर वरड़ शेयर کر रखी है जिसमें ये बताया हुआ है कि कद्दू के बीज का ऊयल आप कैसे बना सकते हो घर पर हो वी तो उस वीडियो को आप जाकर देख सकते हैं और वहां से आप अग्दू के बीज का आउयल बनाना सीख सकते हैं लेकिन आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कद्दू के वीज के फायदे किस तरीके से होते हैं कद्दू का बीज ऐसा बीज है जो फीमेल, बच्चा, बूढ़ा हर कोई इसका इसका इस्तावाल करके और इसके फायदे उठा सकता है क्या क्या फायदे होते हैं यह हम जानेंगे आगे वडियो में चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजे और अब चलिए विडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहला वेनिफेट्स जो है वह है आपकी इसकिन के लिए कद्दू का जो बीज होता है इसमें बहुत सारा एंडियोक्सिडेंट पाया साते है जो हमारे इसकिन के लिए बहुत जादा फायदेमंद होते हैं इसकिन में को बूश्ट करता है इसलिए आप इसे अपनी डाइट में जरूर सामिल करें अगर आप कद्दू के बीज का सेवन करते हैं तो आपको बहुत ही अच्छी नीद आती है क्योंकि अक्सर जिल लोगों को नीद ना आने के समस्या होती है उनके बोड़ी में अक्सर मैगनी सेम की कमी होती है के बीज के मागनी बहुत जादा है तो इसलिए आपको नीद ना आने की समस्या हो तो आज ही से कदू के बीज का सीमन परणाय करना है स्टार्ट कर दीजे बालों के लिए बहुत अच्छा है जिल लोगों के बालों की ग्रोथ भी नहीं हो रही है और बाल जड़ भी बहुत जादा रहे हैं उन लोगों को कद्दू के बीज का ओयल अपने हेर्स में लगाना चाहिए एक study के दोरान पाया गया है कि कद्दू की बीज में बहुत सारा मतलब antioxidant होता है अब इसका ओयल मार्केट से खरी तो काफी जादा कोशली पड़ता है तो मैंने आपको इस वीडियो में सिखाया है कि इसका ओयल आप घर पर कैसे बनाए तो इस वीडियो को प्लीज आप जाकर चेक कर रही है अगर दे दूंगी तो वहां से आप क्लिक करके और देख सकते हैं नमबर फूर महलाओं के लिए जैसा कि आजकल मेरे वीडियो की नीचे बहुत सारे कोमेंट साते हैं कि प्रोब्लम सा रही है क्या करें या फिर मेरे हर्मोन इंबालेंस रहे तो उसके लिए अगर आपको हर्मोन को वैलेंस करना है तो कद्दू की बीज से अच्छा तो कुछ हो ही नहीं सकता कद्दू की बीज का सेवन कीचे आपको अच्छी नीद आएगी और आपका हर्मोन वैलेंस में रहेगा पुर्सों के लिए भी काफी ज्यादा फाइदे मंद होता है क्योंकि इसमें जिंक बहुत ज्यादा मात्र में पाया जाता है तो यह आपकी सेक्सुल लाइफ को बहतर बनाता है तो इसलिए इसका सेवन आपको जरूर करना चाहिए नमबर 6 डाइबिटीज में फाइदे मंद होता है अगर आपको डाइबिटीज है तो आपको कद्दू का सेवन की से इससे आपको डाइबिटीज में काफी ज्यादा मदद मिलती है इस टुरी के दवरान पाया गया कि ये आपके बलड प्रेशर को भी कंट्रूल करता है आप पाचन क्रिया के लिए भी बहतर होता है मतलब पाचन क्रिया को भी बहुत अच्छेसे मैनेश करता ही काफीー ज़्याद сторону करना तो इससे जरूरी है लेकिन कैसे इस्ते हैं ये जान इस प्रकार से जब आपब चाह करेंगे तो इससे क्या होगा जो इसका गरम नेचर है वो फिर यह सेवन करनी नाऊचिस इज चाहिए, इसे staircase युदि के सेमय करें.. और हगा, रीस युद टूनरों काफी ज़ादा फायदीमंद होता है, लेकिन इस्तमाल करने के लोग तरीका नहें, तो इस्तमाल करने का तरीका क्या है कि कद्दू का बीज होता है काफी जादा लिक्ड होता है गढ़ा होता है तो इसे आप ऐसी इस्तमाल नहीं कर सकते हैं वरना बाल बहुत जादा चिप चिप हो जाएंगे तो इस्तमाल करने का क्या तरीका है कि आपको को कोकोनेट ओल लेना बालो को साथी साथ coconut oil की भी जो benefits है वही मिलंगे इससे आपके बाल इतने तेजी से ग्रो करेंगे और हैर पॉल की समस्या कम हो चाहेगी और हैर ग्रोथ होना स्टाउट हो चाहेगी लेकिन जिस तरीके से में आपको बता इस तरीके से आपको समर्शेजन में स्तमाल करना है कद